गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज मैं आपको GTT order कैसे प्लेस करना है उसके बारे में डिटेलिंग डिटेल में बताऊंगा। GTT order just like bracket order एक डिलीवरी के लिए स्टॉप लॉस एंड target दोनों कवर करने वाला एक order है, जो इसमें आइदर साइड से कोई भी एक order ट्रिगर होने से दूसरा order बाय डिफ़ॉल्ट कैंसिल हो जाता है। जनरली जैसा ब्रैकेट order हम लोग अर्लियर इंटरडे में यूज़ करते थे, जो अभी ब्लॉक है करेंटली, जब सेम थिंग सेम कॉन्सेप्ट के साथ zerodha आया है डिलीवरी के लिए। तो अभी सपोज़ जैसे मेरे को indigo का बाई order लगाना है, तो अगर मेरे स्टॉक्स के हिसाब से, मेरे पैटर्न के हिसाब से सपोज़ मैं इसकी छः क्वांटिटी लगा देता हूँ। ओके, चलो फाइव ही लगा लेते हैं। ओके, सपोज़ मेरे को इस पर फाइव क्वांटिटी पे trade लेना है और मेरे को डिलीवरी में trade लेना है, तो मैं इसमें कैसे order लगाऊंगा। सपोज़ मेरी एंट्री प्राइस है सेवनटीन फोर्टीन एंड यहाँ पे भी मैं ट्रिगर प्राइस ऑलमोस्ट सेम डाल देता हूँ सेवनटीन फोर्टीन। तो अभी मेरे को GTT order प्लेस करना है, यानी उसमें मेरा स्टॉप लॉस और target दोनों सेट करने हैं। तो स्टॉप लॉस सेट करने के लिए मैं स्टॉप लॉस वाले को एक्टिव करता हूँ। यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं माइनस फाइव परसेंट आ रहा है। माइनस फाइव परसेंट को मेरे को चेंज करना पड़ेगा, एक मिनट। माइनस फाइव परसेंट को चेंज करके हमको two point six five, suppose two point six five का मेरा आ, उसमें अलर्ट आ रहा है, तो मैं टू पॉइंट सिक्स फाइव कर दिया। और target सेट करने के लिए मैं target सेट कर देता हूँ। जैसे सपोज़ अगर मेरा target five point seven five है, तो आ, जैसा आप देख सकते हैं अभी मैं आ, इसमें एक सिंगल order में, अपने एक सिंगल order में मैं फाइव क्वांटिटी indigo का order प्लेस किया हूँ एनएससी में। और मैं अभी करंट प्राइस सिक्सटीन एटी फोर है, लेकिन मैं आगे की प्राइस पे कर रहा हूँ, इसलिए मैं sl यूज़ कर रहा हूँ, order type sl use कर रहा हूँ। order टाइप sl इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि मैं अपने करंट प्राइस से हायर प्राइस पे बाई के लिए order लगा रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं order प्लेस करने के बाद, सारी वैल्यूज़ फीड करने के बाद जस्ट इसको प्लेस कर देना है। तो देख सकते हैं पांच क्वांटिटी का order फिक्स हो गया है और यहाँ पे मेरा पेंडिंग में वन order दिख रहा है। अगर आप देखेंगे तो मेरा प्रीवियस जो एक्टिव GTT है, तो वहाँ पे, यहाँ पे आपको अब एक्टिव GTT दिखेंगे, जिसमें देखिए मैं छः क्वांटिटी अपना, मेरा अभी इसमें ट्रिगर क्या है, क्रिएटेड डेट अट्ठाईस तारीख को क्रिएट हुआ था ये order, जब मैं प्लेस किया था अट्ठाईस तारीख को किया था। तो ये मेरे प्राइस थे। स्टॉप लॉस में यहाँ पे फिफ्टीन सिक्सटीन का स्टॉप लॉस रखा हूँ, ठीक। या यहाँ पे आके मेरा एग्जिट हो जाएगा। जब मैं प्लेस किया था तो वो टू पॉइंट समथिंग का sl था। जैसे जैसे प्राइस ऊपर जाएगा ये परसेंटेज वैल्यू हमारे करंट प्राइस के रिस्पेक्ट में चेंज होते जाएंगे। target का वैल्यू यहाँ पे मैं डाल के रखा हूँ। तो ये सब यहाँ पे आप एक साथ जो एक्टिव होने के बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका करंट क्या चल रहा है। तो ऐसे मेरे अभी तीन एक्टिव है, ये तीन स्टॉक्स मेरे अभी एक्टिव है, तीनों का GTT प्लेस है। तो आप भी ऐसा जो भी आपकी स्ट्रेटजी है जो डिलीवरी बेस पे है उसको आप इस तरीके से trade में ले सकते हैं। Thank you.